दोस्तों, एक ऐसा भारतीय तेज गेंदबाज जो यॉर्कर फेंकने में माहिर है और एक समय ऐसा भी था जब जसप्रीत बुमराह की अनुपस्थिति में वह भारतीय टीम के तरफ से खेल भी रहे थे। वह अचानक ही चोट की वजह से भारतीय टीम से बाहर हुए और फिर दोबारा कभी उनका भारतीय टीम में चयन ही नहीं हुआ। चयन की बात तो छोड़िए, लोग उनके नाम की चर्चा भी नहीं करते थे। जी हां, हम बात कर रहे हैं यॉर्कर स्पेशलिस्ट t natrajan की। t natrajan का पूरा नाम थंगरासु नटराजन है। उनका जन्म चार अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को सलेम, तमिलनाडु में हुआ था। t natrajan बाएं हाथ के मध्यम गति के तेज गेंदबाज हैं। t natrajan ने भारत के तरफ से अपना एक दिवसीय डेब्यू मुकाबला दो दिसंबर दो हज़ार बीस को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ओवल क्रिकेट ग्राउंड में किया था, जबकि उन्होंने अपना पहला टी ट्वेंटी मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार दिसंबर दो हज़ार बीस को ओवल में खेला था। वहीं पर उन्होंने अपना पहला टेस्ट मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को गाबा में खेला था। लेकिन t natrajan घुटने की चोट की वजह से साल दो हज़ार बीस इक्कीस से ही भारतीय टीम से बाहर है। t natrajan गाबा में खेले गए उस ऐतिहासिक टेस्ट मैच का हिस्सा भी थे, जिसमें खासकर ऋषभ पंत और भारतीय खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन के बलबूते भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हराया था। t natrajan अपनी घातक यॉर्कर गेंदों के लिए काफी मशहूर है, लेकिन लगभग गुमनामी के दौर में चले गए t natrajan ने I P L दो हज़ार चौबीस के अपने पहले ही मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से खेलते हुए कोलकाता नाइट राइडर के खिलाफ शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन किया और बत्तीस रन देकर तीन विकेट लिए थे। t natrajan ने अपने आखिरी ओवर में रसेल के रहते हुए मात्र आठ रन खर्च किए और रिंकू सिंह का महत्वपूर्ण विकेट भी लिया था। कोलकाता के खिलाफ उन्होंने अपनी यॉर्कर गेंदों का प्रयोग करते हुए शानदार गेंदबाजी की थी। I P L दो हज़ार चौबीस के पहले मैच में t natrajan का प्रदर्शन बेहद ही शानदार था। ऐसे में पूरी उम्मीद है कि शायद इस I P L में t natrajan शानदार प्रदर्शन करके चोटिल मोहम्मद शमी की जगह टी ट्वेंटी विश्व कप में भारतीय टीम में शामिल हो जाएंगे और जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज का भरपूर साथ देंगे। तो दोस्तों, ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या t natrajan इस साल टी ट्वेंटी विश्व कप स्क्वाड में अपनी जगह बना सकते हैं या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें।